Hello friends friends HP TGT commission की तैयारी में आप कौन सी गलतियाँ करते हैं और बार बार करते हैं, इसके बारे में हम डिटेल से चर्चा करेंगे। और इससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि मैंने कम्युनिटी के ऊपर, ठीक है, जो मेरे यूट्यूब चैनल में जो कम्युनिटी है उसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस डाले हुए थे और बहुत सारे स्टूडेंट ने इस क्वेश्चंस को तुक्के से किया है और जितने भी क्वेश्चंस मैंने डाले हुए थे मैक्सिमम क्वेश्चंस के जो आंसर थे वो रॉन्ग थे। और आप कौन सी ऐसी गलतियाँ करते हैं बार बार जो आपको हमेशा आपको उससे बचना चाहिए। तो सबसे पहले मैंने ये क्वेश्चन डाला था स्टार्टिंग में कि कौन से देश की सीमा भूमध्य सागर से नहीं लगती है। अब नेचुरल है कि ये जो क्वेश्चन था ये अच्छे लेवल का क्वेश्चन था और ये पीसीएस लेवल का क्वेश्चन था और ऐसे क्वेश्चन कई बार आपको TGT Commission में भी देखने को मिलते हैं और देखने को मिलते रहेंगे आगे भी। अब देखो, आप सभी को पहले पता होना चाहिए था कि भूमध्य सागर है कहाँ, उसकी लोकेशन कहाँ है, ठीक है। अगर आप वर्ल्ड मैप को अच्छे तरीके से पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि भूमध्य सागर की लोकेशन कहाँ है। तो भूमध्य सागर की जो लोकेशन है वो हमारे पास है यूरोप के दक्षिण में, अफ्रीका के नॉर्थ में और एशिया के वेस्टर्न में, ठीक है, एशिया के बिल्कुल वेस्टर्न में जब वहाँ पर पड़ता भूमध्य सागर। और जो भूमध्य सागर में जो यूरोप की कंट्रीज़ हैं, जो यूरोप के यूरोप के जो साउथ में जो दस कंट्री हैं उसकी सीमा लगती है भूमध्य सागर से। इसके बाद एशिया के जो वेस्टर्न में है फोर कंट्रीज इसकी सीमा लगती है। और अफ्रीका में, तो अफ्रीका में पांच देश हैं जिनकी सीमा लगती है भूमध्य सागर से। ओके, अच्छी कैटेगरी का जो क्वेश्चन है। तो यूरोप में जो नेचुरल जो सामने दिखाई देते हैं जिनकी सीमा लगती है, तो सबसे पहले हमारे पास स्पेन था, ठीक है, स्पेन की सीमा लगती है, फ्रांस की लगती है, इटली की लगती है, ग्रीस की लगती है, क्रोएशिया की लगती है, साइप्रस की लगती है। तो ये देश तो हमारे पास, इसके साथ चार तीन चार देश ऐसे भी हैं, वोसमैन और इसका इसके अलावा एक दो कंट्री जिनके नाम मैं भूल रहा हूँ। और जो एशिया में है, तो एशिया में हमारे पास जो चार देश थे वो थे लेबनान, सीरिया, इसराइल और एक कंट्री और भी और भी है। तो ये एशिया में थे। इसके अलावा अफ्रीका में मोरक्को, टूनिसिया, इसके साथ साथ इजराइल, सॉरी मोरक्को, टूनिसिया, इजिप्ट, ठीक है, मिस्र जिसको हम कहते हैं, और अल्जीरिया, इसके साथ एक कंट्री और भी है। तो ये जो देश थे इनकी सीमा लगती है भूमध्य सागर थे। और जो इसका जो सही आंसर था वो था सूडान, ठीक है। सूडान जो एक देश है वो हमारे पास अफ्रीका में है, ठीक है, अफ्रीका महाद्वीप में है। और ये जो सूडान कंट्री है ये जो मध्य अफ्रीका में है, मध्य अफ्रीका में पाई जाती है। तो जब ये मध्य अफ्रीका में पाई जाती है तो इसकी सीमा कहाँ लगेगी, ठीक है, भूमध्य सागर से। तो जो इसका सही आंसर था वो सूडान था। और अराउंड सेवेंटी परसेंट स्टूडेंट ऐसे थे जिन्होंने इसका आंसर गलत दिया है और जो इसका सही आंसर था वो था सूडान। और मैक्सिमम स्टूडेंट ने इसका आंसर दिया है लेबनान, जो कि गलत है। तो ऐसी मिस्टेक्स आप अक्सर करते हैं TGT Commission में। और एक मैंने क्वेश्चन पूछा था कि गंगा की सहायक नदी कौन सी नदी नहीं है? ध्यान से सुनना, मैंने पूछा था कि गंगा की सहायक नदी कौन सी नदी नहीं है। अब मैं ये थोड़ी पूछूंगा कि आ, कि गंगा की सहायक नदी कौन सी है, तो वो तो नेचुरल है कि पता है कि जो सबसे बड़ी गंगा की सहायक नदी है वो जमुना है। तो बहुत सारे स्टूडेंट ने इस क्वेश्चन को ध्यान से सुना ही नहीं है। और अराउंड 75% स्टूडेंट ऐसे थे जिनने इतना आसान क्वेश्चन का आंसर दिया था गलत। ठीक है, ऑप्शन जो मैंने डाले हुए थे वो मैंने डाले हुए थे वो मैंने डाला हुआ था यमुना डाला हुआ था। अब ये मैंने जानबूझ करके डाला हुआ था जमुना, क्योंकि मुझे पता है कि जमुना इसकी सबसे बड़ी नदी है, गंगा की सहायक नदी है। और इसके साथ मैंने डाला हुआ था गंडक, गंडक डाला हुआ था, ठीक है। और एक डाला हुआ मैंने कोसी डाला हुआ था, ठीक है। और एक डाला हुआ था मैंने नर्मदा। अब ध्यान से देखो जो कोसी है और गंडक है, ठीक है, ये हिमालय की नदी है और ये आकर के गंगा में मिलती हैं, ठीक है, गंगा में मिलती हैं। जो नर्मदा नदी है वो प्रायद्वीपीय भारत की नदी है, ठीक है, अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है और ये अपनी पश्चिम, अपनी उल्टी डायरेक्शन मतलब पश्चिम दिशा में बहते हुए ये जाकर के गिरती है अरब सागर में, ठीक है, ये गिरती है अरब सागर में जाकर के। अब, अब देखो जो गंगा आती है जो कि उत्तराखंड से चलते हुए आगे फिर यूपी, फिर बिहार, और यूपी बिहार से होते हुए इसके साथ साथ झारखंड से होते हुए पश्चिम बंगाल के बाद ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है। और जो नर्मदा नदी थी जो कि अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है और निकलते हुए ये अरब सागर में गिरती है। और गंगा और इन सभी का जो रिलेशन था वो बहुत ही कम था, ठीक है। नर्मदा नदी जो बेसिकली जो नर्मदा नदी थी वो अरब सागर में गिरती थी, जो इसका सही आंसर था वो नर्मदा नदी था। और ये क्वेश्चन दे करके और इसका आंसर दे करके मुझे काफ़ी हैरानगी हुई कि इस इस आसान क्वेश्चन का भी आंसर बहुत सारे स्टूडेंट ने गलत दिया था। Then इसके अलावा मैंने अलावा और भी मैंने क्वेश्चन पूछे थे। एक क्वेश्चन पूछा था कि एस्किमो जनजाति कहाँ पाई जाती है, क्योंकि जनजातियों से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो एस्किमो जनजाति है जो बेसिकली पाई जाती है नॉर्थ अमेरिका में। नॉर्थ अमेरिका में जो यूएसए का जो नॉर्थ नॉर्दर्न साइड है और जो कनाडा का जो हमारे पास ईस्टर्न साइड है, तो ये बेसिकली वहाँ पे लाई करती है ये जनजाति, एस्किमो जनजाति। और बहुत सारे स्टूडेंट ने इसका आंसर दिया है सेवेंटी परसेंट के आसपास इसका जो आंसर मिला हमें वो मिला था हिंद महासागर। तो आपको ये पता होना चाहिए कि हिंद महासागर की लोकेशन कहाँ है, ठीक है। जब आपको इसकी लोकेशन ही पता तो आप कैसे इसका आंसर सही दे सकते हैं, ठीक है। तो ये भी तुक्के से किया हुआ क्वेश्चन था और जिसका आंसर गलत था। बेसिकली मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर आप इस तरीके से क्वेश्चंस को करेंगे, अगर तुक्के से करेंगे, आपको अंडरस्टैंडिंग नहीं है तो आप उसका आ, आप तुक्के से आंसर मत दो। आप बेसिकली ऐसे आंसर दे रहे हैं जैसे किसी ने इसका आंसर दे दिया और वो उसी ट्रेंड में चलता गया तो उसी का आंसर आपने आपने भी दे दिया। तो ऐसे मिस्टेक से आपको बचना है। आपको अगर टीजीटी कमीशन क्लियर करना है तो तुक्के वाले तो हमेशा फिर तुक्के में ही रह जाते हैं, वो कभी टीजीटी कमीशन क्लियर नहीं कर पाते हैं।
तो डिटेल से पढ़िए। अगर आपके पास वर्ल्ड मैप है, अगर आपके पास वर्ल्ड मैप है तो आधा काम आपका ज्योग्राफी आपकी ऑटोमेटिकली ही याद हो जाएगी। आपको लोकेशन पढ़नी, पढ़, आपको पता होना चाहिए कि कौन सा देश कहाँ है, उसकी क्या खासियत है, तब जा कर के आपको ज्योग्राफी अच्छी तरीके से समझ में आएगी। यही पैटर्न आगे, अगले भी, अगले सब्जेक्ट में भी लाइव होता है। तो कहीं ना कहीं आप ये मिस्टेक्स कर रहे हैं जिनको आपको सुधारना है इस खाली समय में, क्योंकि कमीशन, अभी कमीशन का कोई अता पता नहीं है कमीशन कब होगा, क्योंकि रिजल्ट नहीं अनाउंस हो रहे हैं। तो लेकिन जब होगा तो आपको टाइम कम मिलेगा, तो जो टाइम अभी मिल रहा है आप उसको सही तरीके से यूटिलाइज़ कीजिए और तैयारी करते रहिए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks.